मजदूरी के बुक्तान अब तक नहीं मिल पा रही है मजदूर अपनी महनत की राशी के लिए कई बार पंचायत के सच्चिव सरपंच से लेकर उच अधिकारियों तक भी गोहार लगाई जा चुकी है इसके बाद भी राशी नहीं मिली तालाब निर्मान पूर्ण होने के बावजूद जब मजदूर अपनी महनत की अधी राशी के लिए पंचायत करे ले जाते हैं तो पंचायत के जिम्मेदार अधिकारी द्वरा कहा जाता है उपसिती पंची में आप लोगों के नाम मिस्टेक हुई है हम उसे जल्दी सुधार कर आपके खाते में राशी डाल देंगे मजदूरों को ये आश्वासम दिया जा रहा है और वहीं पंचायत के उप सरपंच द्वरा कहा गया कि तालाब नरवान में कारे करने के लिए मजदूर ढून के लाने पर आप लोगों को दिन का 200 रुपे दिया जाएगा जूर बोल गए वही सरपंच सहित अन्य अधिकारियों के लापरवाही के चलते मजदूर तीन साल अपनी मेहनत की राशी के लिए घूम रहे है वहीं पूरा मामला पंचायत के जिम्मदार अधिकारी केमरे के सामने इस से लेकर कुछ भी कहने से इनकार कर रहे है का पेमेंट रूख गया है 28 गोदी के तो इसके बाद आप सरपंच सहित के पास गये थे पैसे लेकिना रजिस्टर में मिस्टेक हुआ है हम लोग कुछ दिन बाद नाम और दर्ज करके पेमेंट दिलवा देंगे बोले थे कि इसमानिक पूरी कि यहां गोदी कुदाई चल रहा था तो वहां बोले थे कि गोदी खोदने वाले आदमी मेरे कहीं से लाकर दूद दो मैं आपको पर्त देखा तो आदमी आप ढूंड के ला दिये हाँ ला दिये गोदी भी खतम हो गया लेकिन पैसा नहीं मिला तो आपको हां का पैसा भी नहीं मिला एक रूप्या नहीं लिगा है और मुझे सुक्री नावाँ सुक्री भाई नांग और मागो आड़ी नापारा आम चोगर अलोग गोदी मन खनुगे लवात लेकि मान उन्चों पाइशा बलनी मीरे आधा मीरे ली आधा ही देव तो अभी सची उसर पंच काई बल सथा तो अच्छी उसर पंच लग बल गेला हुन मन बलनी देवत ना काई नारायनपूर से बिपलब कुंडू की रिपोर